इस मूवी में आप लोग देखेंगे कि कुछ लोग गैर कानूनी तरह से अमेरिका में बॉर्डर के जरी जाने का ट्राइ करते हैं लेकिन क्या ये पॉसिबल हो पाता है ये आप लोग मूवी में जानेंगे सो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक बड़े से विसाल मैदान में एक ट्रक को जाता हुआ देखते हैं इस ट्रक में मेक्सिको से 14 एमिग्रेंट्स को गैर कानूनी तरह से अमेरिका ले जाये जा रहा होता है इन्हीं सब के बीच में एक मौैसिस नाम का आदमी है जिसके हाथ में एक टेड़ी बेर है इस खिलोने को उसके बेटे ने दिया था और अब अचानक से वो टेड़ी आवाज करने लगता है मुएसिस के साथ में बैठा हुआ सक्स बताता है कि इसे कैसे बंद करना है जिसके बाद में ये खिलोना अब आवाज करना बंद करता है अब इतने में ये ट्रक रुख जाता है एक्चली उस ट्रक में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी ड्राइवर इंजन को चेक करता है लेकिन उसे कुछ आईडिया नहीं है कि क्या हुआ वो पीछे इमिग्रेंट के पास में जाके पूँचता है कि क्या उसमें कोई मेकैनिक है मुएसिस हांथ उठाते हुए कहता है कि वो एक मेकैनिक है वो ट्रक से उतर कर जाके इंजन को देखता है लेकिन प्रॉब्लम साथ कुछ कुछ कॉम्प्लिकेट थी जिससे बिना किसी टूल्स के इसे ठीक कर पाना पॉसिबल नहीं है जिसके बाद में अब ये सभी लोग बाकी का रास्ता पैदल ही चलने का डिसाइड करते है अमेरिका का बॉर्डर अब भी इन से काफी दूरी पर है और वहाँ पर जाना है इन सब का एक मातर ड्रीम है अब इसी दोरान हम दूसरी तरफ सैम नाम की एक सक्स को देखते हैं उसके साथ में उसका डॉक भी है सैम एक अमेरिकन है और उसे दूसरे देश से गैर कानूनी तरह से आये लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है जिससे वो खरगोस के सिकार के बहाने यहां पेट्रोल के लिए आता रहता है इधर ये सभी लोग बॉर्डर पर आने के लिए लगाता रागे बढ़ रहे थे लेकिन उन्हें तबी गन सौट की आवाज सुनाई देती है जो इधर सैम ने खरगोस के सिकार के लिए चलाई थी ये सभी डर जाते हैं और जाके कैक्टस के पीछे छिप जाते हैं अब जब इन्हें लगा कि वो सेफ है तो वो थोड़ी देर रुक कर यहीं पर आराम करने का फैसला करते हैं इस दवरान मौैसिस नोटिस करता है कि एक सक्स अडेला नाम की लड़की को परिसान कर रहा है एक्चुली ये सक्स अडेला के साथ ही है लेकिन फिर भी अडेला उसके साथ में कंफरटेबल नहीं है मुएसिस इसे देख के उसका ध्यान भटकाने के लिए उस आदमे के पास में जाके सिगरेट मांगता है लेकिन उसके पास में सिगरेट नहीं थी और दोनों के बीच के कनवर्सिसन के दोरान जब यहाँ पर यह लोग सेफ अपने आपको पाते हैं तो यह लोग फिर से चलने का डिसाइड करते हैं इस तरफ सैम को रास्ते में एक सेरिफ मिलता है सेरिफ सैम को रुकवा के पूँचता है कि वो यहाँ क्या कर रहा है सैम कहता है कि वो यहाँ पर खरगोस का सिकार कर रहा है सेरिफ उससे हंटिंग लाइसेंस मांगता है लेकिन सैम कहता है कि खरगोस का सिकार करने के लिए कोई लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती है ये बात उस सेरिफ को भी पता थी जिसके बाद में सैम यहां से चला जाता है इधर काफी देर से चलते हुए इन इमिगरेंट्स में से ये चार लोगों का ग्रूप काफी ठक गया था जिससे ये काफी पीछे हो जाते हैं और बाकी जो लोग थे वो बिना रुके ही बस किसी तरे यहां से जल्दी से निकलना चाते थे अब पीछे से ये लोग देखते हैं कि वो सभी लोग काफी दूर पहुंच चुके हैं और इसी दोरान इन में से एक को Sam का ट्रक दिखाई देता है Sam रास्ते में अपने ट्रक को रोकता है जहां उसे immigrant का footprint और एक कपड़ा मिलता है सैम समझ जाता है कि वो सभी लोग यहां आए हैं सैम अपने डॉक को इस कपड़े की स्मिल कराता है और अब सैम देखता है कि कई सारे इमिग्रेंट्स इलेगली उनके कंट्री में इंटर कर रहे हैं सैम को यही चीज बिल्कुल भी पसंद नहीं है और अब सैम बिना देरी की अपनी राइफल निकालता है और इन इमिग्रेंट्स पर स्नाइप करके मारना शुरू कर देता है दो लोगों के मरने के बाद ने सभी लोग भागना शुरू कर देते हैं लेकिन सैम का निसाना काफी यह चूप था जिसमें वो एक एक करके सभी इमिग्रेंट्स को मार देता है इन में से बस एक ही बच पाया था जो वो बाकी किये चार लोग थे उनके पास में चला जाता है मुएसिस के ग्रूप के यह लोग अब यहां से भागने लगते हैं लेकिन सैम को भी पता है कि यहा को अपना यह ट्रक यहीं पर छोड़ना पड़ता है डॉग अपनी स्मेल पावर से उनके पीछे दोड़ते हुए जा रहा था और इधर इन सबको भी पता है कि वह सिकारी हमसे ज्यादा दूर नहीं है डॉग काफी तेजी से भागते हुए इन में से एक आत्मी को पकड़ लेता है अडेला उसकी हेल्प करना चाहती थी लेकिन मौैसिस उसे रोकते हुए कहता है कि अब देर हो चुकी है डॉग फिर से उन सबी के पीछे भागता है ग्रूप में इधर चार लोग बचे थे और वो डॉग से बचने के लिए खड़ी पहाड़ी पर चड़ जाते हैं जहां अभी ने कूद कर दूसरे साइड में जाना था मौैसिस अडेला और एक और बंदा तो असानी से कूद जाते हैं लेकिन लास्ट वाला सक्स डर रहा था इतने में वो डॉग पीछे आ जाता है जिससे वो सक्स यहां से कूदता है मगर सही से ना कूद पाने के करण वो लोग कहां हो सकते है सम डॉग को बिठा कर एक वैली में ट्रक को ले जाता है जहां ये लोग भी उसी वैली से ही जा रहे थे डॉग तो फटाक से उतर कर उनकी समील लेते होए उने ढूनने लगता है लेकिन इधर से मौशिस साइम का ट्रक दिख जाता है वो जल्दी से दो लोग बचते हैं सैम बाकी लोगों को भी ढूनने वाला था लेकिन अब जल्द ही रात होने वाली है जिससे वो उन्हें अब बाद में ढूनने का फैसला करता है इधर जब मुएसिस छिपा हुआ था तो वो टेडी बियर फिर से बजने लगता है जिसे वो किसी तरह बंद करता है लेकिन यहीं पर झीपे रएने से से यहाँ से चला जाता है यहां से निकलने के बाद में साम हो जाती है वह दुनों एक जिगह पर बैठ कर अब रेस्ट करते हैं इस दवरान दुनों बेटे से मिले और यह खिलोना उसे दे इधर सैम भी एक जिगे पर रुक कर आज की रात बिताता है अब अगली सुबा होती है अडेला इधर हलका होने गई थी इसी दोरान उसे सैम का ट्रक दिखाए देता है वो जब वापस लोट रहे थी तो उसे यहां पर कई सारे स्नेक द कलने वाला था तो डॉक को कुछ आवाज सुनाई देती है जिसके बाद ने डॉक उस आवाज की और तेजी से भागता है और सैम भी गन लेके उसके पीछे जाता है इधर मौका पाकर यह दोनों उसके ट्रक की और बढ़ते हैं अब सैम जब उस जगे पर पहुंचता है तो खोल देता है मौसिस इस ट्रक को आन भी कर देता है और अब वो दोनों यहां से जाने लगते हैं इन दोनों को लगता है कि अब तो हम बच गए लेकिन इसी दवरान अडेला को गोली लगती है जिससे बैलेंस खोने के बाद में ट्रक पलट जाता है अब सैम और डॉक दोनो पास में रख लेता है मौसिस को पता है कि अडेला यहां से नहीं भाग पाएगी वो अडेला से कहता है कि अगर मैं यहां पर रुका तो मैं भी मारा जाऊंगा मौसिस के पास में कोई और रास्ता नहीं था जिससे वो उसे छोड़ के यहां से अब भागता है इधर सैम और दोनों को ढूंते हुए अडेला से कुछी दूरी पर आ गये होते हैं लेकिन दूर जाने के बाद में सैम उन दोनों का ध्यान बटकाने के लिए फ्लेयर गन चला देता है सैम को पता है कि यह लड़की यहां से नहीं भाग पाएगी और वो यहीं मरेगी जिससे वो उसे छोड के मोईसिस के पीछे जाता है डॉग भागते हुए मोईसिस का पीछा करता है मोईसिस भी अपने आपको बचाते हुए कैक्टस के जंगल में घुश जाता है डॉग उसका पीछा करते हुए जस्ट उस पर हमला करने ही वाला था लेकिन अपने बचाओं के लिए मोईसिस उस डॉग पर flare gun से fire कर देता है Moises अब इसके बाद में यहां से भाग जाता है और Sam अब यहां पर आके देखता है जहां उसका डॉग मर चुका था इसे देख के Moises बहुत दुखी होता है Sam के अंदर अब गुसा कई गुना बढ़ चुका है Moises भागते हुए आगे जाता है जहां उसके कुछी दूरी पर सेरिफ के कार दिखती है वो उसे बुलाने का try करता है लेकिन आवाज वहां तक नहीं जाती इधर Sam sniper से उसके उपर suit करता है इससे लगता है कि आज किसमत भी Moises के साथ ही है Moises अपने आपको बचाते हुए भागता है और Sam उसका पीछा करते हुए उस पर snipe करता जाता है Moises पहाडों के बीच में चड़ता जाता है Sam भी उसके पीछे पीछे आता है अब एक जगे पर Moises Sam के पहाड के उपर आ गया था Sam भीदर काफी ठक चुका है और अब मौका पाकर Moises Sam को धका देकर उसी के साथ में नीचे गिर जाता है उचाई से गिरने की वज़े से Sam के पैर की हड़ी तूट गई थी कुछी दूरी पर गन पड़ी है जिसे Sam लेने के लिए आगे बढ़ता है लेकिन Moises जल्दी से जाके इसे उठा लेता है अब गन उठा लेने के बाद में Moises चाहे तो Sam को मार सकता है लेकिन वो उसे नहीं मारता बल्कि उसे यहीं पर छोड़ के जाने का फैसला करता है क्योंकि टूटे पैर की वज़े से Sam भी यहां से कहीं नहीं जा पाएगा अब Moises इधर से फिर से अडेला के पास में जाता है अडेला बिल्कुल भी होसमें नहीं थी जिससे Moises उसे यहां से उठा कर ही अपने साथ मिले जाता है सफर अभी काफी लंबा था लेकिन अब सायदे लोग अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे तो 14 इमिग्रेंट्स में से सिफ दो लोग ही बच पाए ऐसा कई देशों में होता है जहां लोग एक कंट्री से दूसरे कंट्री में इलेगली तरह से आते रहते हैं कईयों को तो रास्ते में ही मार दिया जाता है आपको क्या लगता है कि इमिग्रेंट्स को अपना देश छोड़ने की क्या जरूरत पड़ती है तो ये थी 2015 की एक थ्रिलर ड्रामा मुवी का एक्स्प्लेनेशन मुवी का नेम है डेजी अर्टो उमीद करता हूँ कि आप लोग ने मुवी के एक्स्प्लेनेशन को इंजॉय किया होगा मुवी का एक्स्प्लेनेशन आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा आज की वीडियो के लिए बस इतना है मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई जैहिन वंदे मातरम